अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप? उम्मीद करते हैं कि आप सब खैरियत से होंगे। आप देख रहे हैं Food By Nighat। वीडियो पूरी देखने से पहले हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा ताकि हमारी आने वाली हर वीडियोस आप तक बआसानी पहुंच सकें। तो आज की जो हम रेसिपी बनाने जा रहे हैं वो है शामी कबाब। और यहाँ पर हमने एक अदद प्याज ले लिया है, हाफ़ के जी चिकन और हाफ़ के जी दाल। दाल को हमने आधा घंटा पहले भिगो दिया था। सबसे पहले हमने इसमें शामिल करना है चिकन। शामी कबाब हम कुकर में बना रहे हैं, आप चाहें तो बग़ैर कुकर के भी किसी भी बर्तन में बना सकते हैं। कुकर में यह कि बहुत आसानी से ये बन जाएगी। अब इसके बाद इसमें शामिल करेंगे दाल, एक प्याज हम इसमें शामिल करेंगे, सात से आठ अदद लहसुन के जवे वो इसमें शामिल करेंगे, छः से सात अदद लाल मिर्चें वो इसमें शामिल करेंगे। यहाँ पर हमने सुखा ली थी लाल मिर्च, साबित है, तो इसमें तीन अदद हरी मिर्चें वो शामिल करेंगे साबुत, दो टुकड़े दालचीनी के ऐड करेंगे, एक अदद जायफल का टुकड़ा इसमें शामिल करेंगे, तीन अदद लौंग शामिल करेंगे, तीन से चार अदद काली मिर्चें साबुत वो इसमें शामिल करेंगे, वन टेबलस्पून सफ़ेद ज़ीरा साबित इसमें शामिल करेंगे। यानी कि आपने गरम मसाला जो है साबित पूरा ही डालना है। तो यहाँ पर मैंने आपको अलग अलग करके दिखाया है, आप चाहें तो एकदम से भी डाल सकते हैं। वन टेबलस्पून सूखा धनिया शामिल करेंगे, टू टेबलस्पून नमक ऐड करेंगे। आप चाहें तो अपने टेस्ट के मुताबिक भी इसमें शामिल कर सकते हैं। वन टेबलस्पून पिसी हुई लाल मिर्च शामिल करेंगे, वन टेबलस्पून पिसा हुआ सूखा धनिया शामिल करेंगे, वन फोर्थ टेबलस्पून इसमें हल्दी शामिल करेंगे, वन टेबलस्पून ऑयल शामिल करेंगे। यहाँ पर एक बाउल में मैंने तीन गिलास पानी शामिल कर लिए थे, वो इसमें शामिल करूँगी। आप चाहें तो इसमें फोर गिलास भी डाल सकते हैं, लेकिन इससे कम नहीं डालना। तमाम मसाले इसमें शामिल करके इनको अच्छे तरीके से मिक्स कर लें। अब इसको कवर कर लेंगे कुकर को, और कम से कम हमने पंद्रह से बीस मिनट का इसको टाइम लगाना है। दाल को आपने फुल फ्लेम पे नहीं पकाना, नॉर्मल फ्लेम पे पकाना है, क्योंकि अगर दाल गल गई, पानी ख़त्म हो गया तो ये नीचे से लग जाएगी। और यहाँ पर आप देख सकते हैं दाल भी गल चुकी है, चिकन भी गल चुका है और पानी भी नहीं है इसमें। तो हम इसी के अंदर ही कुकर के अंदर इसको मिक्स करते रहेंगे। और यहाँ पर मैंने दाल जो है बाहर नहीं निकाली, कुकर में ही है। इसको मैं इसी के अंदर ही अच्छे तरीके से ब्लेंड कर लूँगी इस चम्मच से, क्योंकि ये गरम गरम है और इससे बहुत अच्छे से ब्लेंड हो जाएगी।
अक्सर लोग पहले दाल को निकाल लेते हैं, फिर ठंडा करते हैं और फिर इसको कूटते हैं या मिक्स करते हैं, मतलब तो उस तरीके से ठंडी हो जाती है। जब ठंडी हो जाएगी तो दाल भी सख्त हो जाती है, वो बहुत मुश्किल से पिसती है। ये गरम गरम होगी और इसमें दो मिनट में ही आप समझें बहुत अच्छे तरीके से शामी कबाब बना लेंगे। और यहाँ पर देख सकते हैं आप कितने अच्छे तरीके से ब्लेंड हो चुका है। चिकन के रेशे देखें आप इसके अंदर, चिकन के रेशे खुद ब खुद ही इसमें हो चुके हैं। और जो है चिकन और दाल दोनों ब्लेंड हो चुके हैं। अब मैं इनको ठंडा करने के लिए थोड़ी देर के लिए छोड़ दूँगी। और यहाँ पर जो है दाल ठंडी हो चुकी है। अब एक बाउल में हमने ये सारा मटेरियल जो है वो निकाल लेना है। ये देखें बिल्कुल ही अच्छे तरीके से जो है स्टफिंग दाल और चिकन की हुई है। अब इसमें थोड़ा सा हरा धनिया शामिल करेंगे। दो से तीन अदद जो है हरी मिर्चें वो हमने काट ली हैं, वो इसमें शामिल करेंगे और इनको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। यहाँ पर हमने हरा धनिया और हरी मिर्चें जो है डालकर मिक्स कर लिया है। अब इसके अंदर से जो साबुत गरम मसाला डाला था वो इसमें से निकाल लेना है और जो हड्डियाँ सीधी हड्डियाँ रह गई हैं वो भी हम इसमें से निकाल लेंगे और इसके बाद हम शामी कबाब बनाना स्टार्ट करेंगे। अब आपने कबाब बनाने के लिए सबसे पहले मटेरियल लेना है, यानी कि आपने जैसे हम रोटी का एक पेड़ा लेते हैं उस तरीके से इसमें छोटा सा निकाल कर अब इसको हम जिस तरह रोटी के पेड़े को हम इस तरह बनाते हैं ना, ये देखें इस तरीके से करते जाना है और इसको हाथ की मदद से हमने प्रेस करना है इस तरीके से, हल्का सा दबाना है और इस तरीके से करते जाएंगे। और जी ये देखें शामी कबाब की शेप कितनी प्यारी आई है। इसी तरीके से हमने बाकी शामी कबाब भी जो हैं वो तैयार करने हैं। और जी हमने कबाब बना लिए हैं। अब हम चलते हैं नेक्स्ट स्टेप की तरफ। और यहाँ पर हमने एक बाउल ले लेना है, इसमें दो अंडे शामिल करने हैं। अंडों को अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। वन फोर्थ टेबल स्पून इसमें नमक शामिल करेंगे। थोड़ी सी इसमें काली मिर्च शामिल करेंगे, देख सकते हैं आप कितनी है। और इसको अच्छे तरीके से मिक्स कर लेना है। इसे मिक्स कर लें। काली मिर्च डालने से इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है।
और अब हमने एक कबाब लेना है और उसको अंडे में अच्छे तरीके से डिप कर देना है। देखिए, इस तरीके से डिप कर देंगे पूरा और चम्मच की मदद से उठा लेंगे। और इसी तरीके से हमने इसको उठाकर फ्राई पैन में इसको फ्राई करना है। फ्राई पैन में हमने पहले ही ऑयल गरम कर लिया है। अब इसमें टिक्की शामिल करेंगे शामी कबाब की। इसको चम्मच से इसलिए डाल रहे हैं ताकि कुछ लोगों को अंडे की स्मेल आती है हाथ से, तो वो चम्मच से जो है शामी कबाब की टिक्की डाल सकते हैं। जब तक इनका कलर गोल्डन नहीं आएगा हमने इनको फ्राई करना है। ये नहीं है कि हमने टिक्की डाल दी और उसको फ़ौरन ही पलट दिए हैं। इस तरीके से जो है फ़ौरन पलटने से टिक्की टूट जाती है। जब तक ये ब्राउन ना हो फिर ये नहीं टूटेगी। तो ये थोड़ी थोड़ी सी एहतियात जो है ये लाज़मी होती हैं। और देखें जी कितना प्यारा कलर आया है शामी कबाब का। अब हमने इसको निकाल लेना है और बाकी के शामी कबाब भी हम इस इस तरह इसी तरीके से निकालते जाएंगे। और आप देख सकते हैं कितने प्यारे और मज़ेदार से शामी कबाब बनकर तैयार हुए हैं। इसके साथ हमें दें इजाज़त। हमारी रेसिपीज़ को ज़रूर ट्राई कीजिएगा और हमें कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताएं कि हमारी रेसिपीज़ आपको कैसी लगती हैं। अल्लाह हाफिज़।